हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे पौधे जो आप कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। जनवरी के महीने में हम बहुत सारी Cuttings हैं जिसको हम प्रोपेगेट करके अलग पौधे बनाएंगे। तो आज हम वीडियो में देखेंगे कौन-कौन से वो पौधे हैं और वो सभी दोस्तों आपको फ्लावरिंग भी इसी मंथ में देंगे, मतलब इसी सीज़न में देंगे I mean. और सबसे पहले जो हमारे पास पौधा है इसका नाम है बेगोनिया। बेगोनिया में दोस्तों बहुत अच्छे फूल आते हैं और बेगोनिया में फ्लावरिंग है दो तरह की होती है, एक होती है डबल जो बल्ब से ग्रो किया जाता है और एक होती है सिंगल पेटल जो कटिंग और बीज से ग्रो किया जाता है। आप देख सकते हो दोस्तों मैंने बहुत सारी कटिंग इसकी पहले से लगा के रखी हैं, इसीलिए मैं आपको सिर्फ इसका अपडेट दिखाऊंगा। पहले भी मैंने दो तीन पार्ट में इसकी Cuttings लगानी सिखाई हैं और जो भी मैंने Cuttings दिखाई थी आपको उन सभी का अपडेट मान लीजिए ये आपको मैं दे रहा हूँ। दोस्तों जो बेगोनिया का पौधा है ये पत्तों से भी प्रोपेगेट हो जाता है, पर कटिंग से इसको ज़्यादा जल्दी से जो रूटिंग होती है और साथ में फ्लावरिंग भी साथ के साथ होनी शुरू हो जाती है। इसको लगाने के साथ दोस्तों आपको ये याद रखना है जब तक इसकी जड़ें नहीं बनती हैं सिर्फ और सिर्फ इसको छाया ही देनी है ताकि जो इसकी रूटिंग है जल्दी से हो सके। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है पेटूनिया। पेटूनिया में दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कोई भी आप वैरायटी ले लें तो सभी पौधों की जो कटिंग है बहुत आसानी से लग जाती है। ये बीज से भी हालांकि बहुत ईजी है ग्रो करना, पर अगर आप कटिंग से ग्रो करना चाहते हैं, कोई स्पेशल वैरायटी है आपके पास, तो आप इसी मंथ में ग्रो करें। और इनको लगाने के बाद आपने पानी ज़्यादा नहीं देना है, इसके कारण इसकी जो जड़ें हैं वो थोड़ा सा लेट हो जाती हैं आने के लिए। इसको लगाने के लिए ना कोई आपको कोकोपीट की ज़रूरत है, ना कोई आर्टिफिशियल सॉइल की ज़रूरत है। सिंपली आपके पास जो भी मिट्टी अवेलेबल है घर पर, उसमें फंगस ना हो, थोड़ी सी फंगीसाइड आप मिला के उसमें लगा सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है मिमुलस। मिमुलस दोस्तों आपने लगाया होगा, अगर आपने नहीं लगाया तो आपको मैं ज़रूर रिकमेंड करूंगा इसको लगाएं। ये कटिंग से लगाना इसीलिए आसान है क्योंकि जब भी इसकी जो नई नई स्टेम्स निकलती हैं उसके साथ इसकी ऑक्सिलरी रूट्स साथ ही रहती हैं। इसके नोड्स के साथ थोड़ी थोड़ी सी जो जड़ें रहती हैं ये अपने आप ही आना शुरू हो जाती हैं जब बारिश होती है, जब इसके ऊपर पानी पड़ता है। दोस्तों वही मैंने क्या किया, यहाँ से निकाल कर एक छोटी सी कटिंग लगा ली है जिसमें दो चार जड़ें पहले से ही थी। और ये जो दोस्तों कटिंग है दस दिन में आपको ऐसी रूटिंग दे देगी। और मिमुलस का दोस्तों सिर्फ आपको एक पौधा लेकर आने की ज़रूरत है, आप वहां से ढेरों सारे पौधे बना सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है जेरेनियम। जेरेनियम में दो वैरायटीज़ होती हैं, जेरेनियम आईवी जो बेल जैसे दिखती है और दूसरी होती है जेरेनियम पौधा जो नॉर्मली प्लांट जैसे बढ़ता है। ये मेरे पास जेरेनियम आईवी है तो उसकी मैं अच्छे से ग्रोथ चाहता हूँ नीचे से, मैंने ऊपर से इसको प्रून करके जो कटिंग है हमारे पास हम इसको लगा देंगे। ये दोस्तों मैंने पहले भी लगा के देखी हुई है और उसका मैं आपको अपडेट भी इसी वीडियो में दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हो नॉर्मली जो मेरे पास कटिंग है उसके साथ एक नोड एरिया है जिसको हम दबा देंगे और सभी हमारी जो Cuttings हैं जब भी हम इसको लगा के रखेंगे शेड इसको देनी बहुत ज़रूरी है, इसको पूरी धूप में आपने नहीं रखना है। और अगर आपको दिखा हो तो यहाँ पे एक छोटी सी एक रूट आ रही है, अभी सिर्फ इसकी फॉर्मेशन रूट्स की शुरू हुई है, पर आप देख सकते हो जेरेनियम भी कटिंग से लगाना बहुत आसान है, आप इसकी कटिंग भी ज़रूर अपने घर पे लगा सकते हैं।
और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है डेलिया। डेलिया दोस्तों ट्यूबर से भी ग्रो हो जाता है, पर कटिंग से ज़्यादातर इसको कमर्शियली ग्रो किया जाता है। अगर हम देखेंगे हमारे पास जो सैपलिंग्स आती हैं वो कटिंग से ही ग्रो की जाती हैं। पर आपको मैं यहाँ पे एक सजेशन देना चाहता हूँ, यहाँ पे कभी भी ऊपर वाले पौधे की जो कटिंग ना लें, नीचे से स्टेम जो बॉटम साइड होती है ट्यूबर से निकलती है उसकी कटिंग लें, क्योंकि वो थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहती है और फूल भी उस पर बड़े आते हैं। ये सभी मैंने Cuttings वैसे ही लगा रखी हैं, आपको मैं इसमें से एक दो Cuttings निकाल के दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों मैंने एक छोटी सी यहाँ से ही कटिंग निकाली और इसमें रूट फॉर्मेशन अभी शुरू ही हुई है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, पर आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूट्स आ रही हैं, जहाँ से हमें पता चलता है कि ये बहुत अच्छा पौधा बनेगा और इसमें फूल भी बढ़िया। हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है डायंथस। डायंथस में दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं जिनको आप बीज से लगा सकते हैं और कटिंग से भी बहुत आसानी से लगा सकते हैं। हालांकि मेरे पास पौधे भी बहुत सारे हैं, सिर्फ आपको दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, जो कुछ मेरे पास लास्ट ईयर के मदर प्लांट्स पड़े हैं डायंथस के, जहाँ से हम थोड़ी बहुत जो Cuttings हैं वो ले लेंगे। आप देख सकते हो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली ब्रांचिंग इसमें हुई हुई है, पर इसमें एक छोटी सी एक नीचे से सिंगल स्टेम है जिसको हम मिट्टी में दबा देंगे और ये यहाँ से ही रूटिंग स्टार्ट कर लेगी। दोस्तों इसकी रूटिंग बहुत स्ट्रांग होने वाली है क्योंकि इसके साथ बहुत सारी दूसरी स्टेम्स हैं जो अपनी अलग से रूट निकालेंगी और ये बहुत बढ़िया एक इंडिविजुअल प्लांट 20-25 दिन में बनकर तैयार हो जाएगा। और डायंथस दोस्तों एक सदाबहार पौधा है, इसको आप जब चाहे मर्जी लगा सकते हैं, सारा साल हर एक महीने में ये लग सकता है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है कलांचो। कलांचो में दोस्तों पत्तों से भी प्रोपेगेशन हो जाती है और इसके साथ ही इसके Cuttings भी बहुत ही आसानी से लग जाती हैं। ये जो दोस्तों पौधा है ये मैंने नर्सरी से लिया था, पर एक मेरे पास ऐसा पौधा था जो सैपलिंग थी और उससे मैंने एक साल में ही आठ पौधे बना लिए हैं। जो रेड कलर का आप देख सकते हो, ये कलांचो मैंने एक छोटी सी सैपलिंग ली थी और इसमें से ही मैं एक कटिंग आपको निकाल कर दिखाऊंगा, जिस पे अभी हालांकि जो फूल हैं वो आने वाले हैं, पर फिर भी आप देख सकते हो जो ये वाली कटिंग है इसमें जो रूटिंग I hope अच्छे से होगी होगी क्योंकि फ्लावरिंग तो इसमें हो रही है। आप देख सकते हो बहुत बढ़िया तरीके से इसकी जो रूटिंग है सामने आई है। और ऐसे ही आप दोस्तों कलांचो की कटिंग जरूर लगाएं। इसको पत्तों से प्रोपेगेट बहुत आसानी से किया जा सकता है, पर वही बात है कि आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको पत्तों से प्रोपेगेट करने के साथ इंडिविजुअल प्लांट बनने के लिए, इसलिए आप इसकी कटिंग ही ग्रो कीजिए। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है एंटीरैनम, जिसको हम डॉग फ्लावर भी बोलते हैं। ये मैं कहूँगा बहुत ही ईजीएस्ट टू ग्रो है। मैंने इसकी बहुत सारी कटिंग लास्ट ईयर भी लगाई थी, इस साल मैंने ज़्यादा नहीं लगाई है क्योंकि मेरे पास पौधे ही बहुत ज़्यादा हैं। और आप देख सकते हो नॉर्मली आपने छोटी सी अगर आप इसकी प्रून भी करते हो, अगर उसको भी आप लगा दोगे तो 10-15 दिनों बाद वो भी एक इंडिविजुअल प्लांट निकलेगा और उसमें फूल खिलने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे मैं दोस्तों साथ में लगा रहा हूँ, आपको पता नहीं चलेगा कि ये पौधा एक ही है या दो है, पर जब इस पर फूल खिलेंगे तो ये दोनों दो कलर के एक पॉट में फूल देंगे। तो आप एंटीरैनम की कटिंग या डॉग फ्लावर की कटिंग भी आसानी से लगा सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है पेंटास। पेंटास दोस्तों बहुत ही आसानी से ग्रो किया जाने वाला पौधा है। ये थोड़ा सा कॉस्टली आता है। इसकी कटिंग मैंने अगस्त में ग्रो की थी जब मैं इसके पौधे लेकर आया था। एक छोटी सी इसकी ब्रांच थी जो मेरे से टूट गई थी और आप देख सकते हैं वाइट पॉट में मैंने वही लगाई हुई है। और ये दोस्तों मैंने जो कटिंग लगाई थी वो ज़्यादा तेज़ी से बढ़ी है इंडिविजुअल प्लांट से, पता नहीं क्यों, पर इसमें आप देख सकते हो फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होने लगी है, रेड कलर के इसमें फूल खिल रहे हैं। तो इसको मैं उखाड़ूंगा तो नहीं क्योंकि ये अभी बहुत अच्छे से टिकी हुई है, इसकी ट्रांसप्लांटिंग भी थोड़ी सी मुश्किल रहती है, इसीलिए मैं आपको वैसे ही दिखा रहा हूँ। इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से कटिंग से भी हो जाती है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है ये कटिंग से तो हालांकि नहीं ग्रो किया जाता, पर इसकी नीचे से डिवाइड होते हैं जो क्लम्प्स होते हैं, जो इसके अलग अलग पौधे होते हैं, वहाँ से जो रूट पार्ट होता है, क्राउन पार्ट होता है, वहाँ से छोटे छोटे इसके बेबी प्लांट निकलते हैं जिनको हम अलग से लगा सकते हैं। ये मेरे पास एक लास्ट ईयर का पौधा है जो मदर प्लांट था, इसके मैंने आठ पौधे करीब बनाए हैं, चार पौधे मैंने एक पॉट में लगा दिए हैं और ये जो पौधे हैं दोस्तों मैं इनको अलग अलग लगा दूंगा ताकि ये छः महीनों में बहुत अच्छे से इंडिविजुअल प्लांट्स बन जाएंगे और इनको हम फाइव फाइव इंचज़ के गमलों में जैसे मैंने इनको लगाया हुआ है वैसे ही लगा देंगे। ये दोस्तों मैं बहुत सारे प्रोपेगेट करता रहता हूँ। जरबेरा बहुत ही ईजी टू ग्रो है, सिर्फ इसमें येलो लीव्स की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है जो ज़्यादातर ओवर वाटरिंग या फिर इसमें आयरन की डेफिशिएंसी से होता है, पर इसकी आप डिवाइडिंग बहुत आसानी से कर सकते हो। ये दोस्तों कुछ पौधे थे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो में कोई भी कटिंग के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए, आपका कोई डाउट है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ वीडियो को मैं यहाँ पे एंड कर रहा हूँ और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आपको कौन सा पौधा सबसे बढ़िया लगा और आपने किस पौधे की कटिंग अभी तक लगाई है और किस में आपको बहुत अच्छा सक्सेस रेट मिला है। So thank you for watching and please please do subscribe. आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you for watching.